तो इस वीडियो हम लोग solve करने वाले MCQs MCQs यहने की questions, कौन से questions कल हम लोगोंने NDA, CDS, FCAT और CAPF exam के लिए अपना GK और GS वाला section स्टार्ट किया था और उसमें हम लोगोंने स्टार्ट किया था अपना geography और उसका पहला chapter देखा था fundamentals of earth और उसका जो main हिस्सा था वो latitude और longitude था निया chance वा देशांतर तो उसी पे based हम लोग MCQs देखने वाले हैं अब सिर्फ latitude और longitude के में यहाप MCQs नहीं रहेंगे वो छोटे-छोटे सभी topics जो हमने कल देखे तो जैसे की age of the rock, rotation, revolution इस सारी चीज़ों के MCQs यहाँ पर आपको मिलेंगे टोटल 15 MCQs solve करेंगे ना सिर्फ 15 MCQs के तुरू आप यह concept revise करने वाले हैं जो कल हम लोग ने पढ़े थे बलकि दो नए concept भी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं एक तो seasons of earth किस तरह से जो हमारा revolution है पूरा seasons of earth को effect करता है और दूसरा ITCZ क्या होता है यह horse latitude क्या होता है यह सारी चीज़ें आज के इस वीडियो हम लोग दिखने वाले हैं तो ना सिर्फ यह session important है बलकि interesting भी रहने वाला है तो चलिए start करते हैं और अपना पहला question देखते हैं सभी लोग अपना answer बनाएंगे 15 और उसके बाद वीडियो के end में इस बार के जो exam हुआ आपका ंडिया सीडियस उसमें इस topic से based जो MCQs आएं आपके exam में directly वो करने वाले हैं हर साल चाहुआ इंडिया के exam हो cdsf cat तीनों में ही इस topic से questions आते हैं rotation, revolution, latitude, longitude इन सबसे questions repeated basis पे आते हैं चलिए start करते हैं 15 में से आपका score कितना है आखिर में जरूर बताइएगा पहला question हमारा international date line is 180 degree east longitude, 180 degree west longitude तो यह question bilingual है तो यह आप देख सकते हैं अंतराश्टी तिथी रेखा है 180 degree पूर्व देशांतर, 180 degree पश्चिमी देशांतर, केवल एक सही है केवल दो दोनों या फिर नीदर वन नौर टू सही answer इसका है option number C, क्योंकि देखो कल मैंने आपको बताया था यह हमारा globe है ठीक है और इसमें आपको बताया था यह है 0 degree longitude, यहां से आप जाओगे हमने जब यह देखा था यह जाना था कि total number of longitude कितने हैं तो मैंने आपको बोला था यहां से जाओ 180 degree के पास, पीछे एकदम जाओ, तो तुमें 180 यहां पर longitude मिलेंगे, फिर यही काम यहां से करो, तो यहां पर भी तुमें total 180 मिलेंगे, यानि 360 ठीक है और इसको तो तो तुमने छोड़ी दिया, तो एक जोड़ दो, तो total कितने हो गए तो 301, लेकिन total 301, तो थे नहीं, 360 थे, फिर मैंने आपको कौन सब्ट्राइट करने के लिए बोला था, क्यों? क्योंकि वो सेम ही है, जब आप यहां से गया होगे, तब भी आपने उसको जोड़े लिया, और जब यहां से गया है, तब भी उसको जोड़े लिया, यह उसकी तरह नहीं, latitude की तरह है कि 90 डिगरी North, जो latitude वो अलग है, और 90 ड पतना, located at 85 degree longitude, बहुत अच्छा question, इस तरह के questions, UPSC को पूछने में बड़ा मज़ा आता है, डिर्क लिए आप से नहीं पूछेगा कि यहां का जो longitude है, 80 degree है, और यहां का 85 degree, बता दो time कितना होगा है, question वही है, लेकिन थोड़ा घुमा फिर आके आप से पूछता है, ठीक longitude, question हिंदी में भी दिया हुआ है, हिंदी मीडियम वाले students पॉड़ सकते हैं, अब बताए, question simple language में यह है, यह पटना, जो longitude 85 degree East में located है, 10 बजरा है, तो चन्नाई, जो की 80 degree East longitude में, वहां कितना बज़ेगा, और जोदपूर, जो की 73 degree East longitude में, वहां कितना बज़ेगा, यह पुरा समझा कि आपको, तो 5 degree बराबर, into 4 कर देंगे, 20 minute, ठीक है, और यह सब तो छोड़ी दो, यह सब तो बात की बात है, अगर तुम option को भी ध्यान से देखोगे, तो यह मैं आपको बताया था, कि, अगर यह हमारा 0 degree वाली line है, यह 0 degree वाली line है, और अगर आप इसके इटी की तरफ जा रहें, तो time बढ़ है, हमें add करना होगा की घटाना होगा, हमें time घटाना होगा, क्योंकि हम इस side आ रहे है, ठीक है, इस side जा रहे है, तो इस वज़े से time घटाना होगा, तो 10 से तो कमी होगा ना time, चन्नई में, यह तो option हूँ नहीं सकते न, 10.40 और 10.12, यह तो ऐसे हट गए आप ठीक है अब चलो हम निकाल लेते हैं चिर्णाई के कितना तो चिर्णाई 20 मिनट कितना होगा पीछे होगा क्यों पीछे होगा यह वना को बता दिया क्योंकि अगर पटना से कंपेर करें तो पटना के कंपारिजन में वेस्ट साइड में लोकेटेड ह लेफ्ट साइड में इस वज़े से मुसको सब्ट्राइट करना पड़ेगा जब 10 में 20 सब्ट्राइट करोगे तो नौ बच्के 40 मिनट आएगा ठीक है अब हमें बाकी जो जोदपूर है उसका निकालने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि हमारा ऑप्शन नंबर भी ही सही होगा ठीक है सिंपल ऑप्शन एलिमिनेट करके हमने निकाल लिया लेकिन अभी तो हम पेपर तो अटेम्ट कर नहीं रहें अभी तो हम सिख रहें चीज़ों को चलो जोदपूर का भी निकाल लेते हैं तो जल्दी से इसको सब्ट्राइट कर तो 85 में 73 को सब्ट्राइट करो कितना पर होगा तो हमें ऐसे चलना पड़ रहा है तो हम सब्ट्राइट करेंगे जब सब्ट्राइट करोगे तो नौ बचके बारा मिनिट आएगा ये ठीक है तो आप्शन नमबर भी सही आंसर होगा समझ गया अगला कुश्चिन लॉंगिट्यूड ऑफ में लैंड्स ऑफ इंड इस्ट और वेस्ट से रिप्रेजेंट करते हैं ना कि नौर्थ और साउथ से नौर्थ और साउथ से तो हम लैटिट्यूड अच्छांश को रिप्रेजेंट करते हैं तो आप्शन C और D तो पहले रेस से बाहर हो गया अब यहाँ पर बात कर रहा है इंडिया की इंडिया हम लेकिन फिर भी मैंने इसका सही आंसर निकाल लिया खैर हम देख लेते हैं इंडिया का मैप में कि क्या क्या इसके टोटल इग्जैक्ट लॉंगिट्यूड है वैसे तो इग्जैक्ट लिखा भी हुआ है लेकिन फिर भी हम इसको एक बार मैप में लोकेट कर लेते हैं तो यह है आप देख पार होगे इस्ट और यह आपका 97 ठीक है अगर हम रफली आइडिया रफली देखें तो एरांड कहीं ने कहीं 30 डिग्री का डिफरेंस समा सकते हैं वैसे तो 29 डिग्री का होता है अगर याद करने के परस्पेक्टिव साब इसको 30 डिग्री बस मान लो और यही कारण है जब एक डिग्री में कितना मेंट होता है 4 मिनिट मल्टिप्लाइ करो जरा कितना आता है 120 में यानि कि दो गंटे यही कारण है या रुनाचल प्रदेश के इस्टें साइड और गुजरात के वेस् का लैग है लेकिन ऐसा लैग तो है नहीं क्यों नहीं है क्योंकि हमने एक इस्टी मान रखा है इंटरनाशनल और इंडियन स्टैंडर्ड टाइम वो कितना है वो है 82.5 डिग्री इस्ट कुछ यहां से पास होता है यहां से उत्तरवर्देश में अलहाबाद है वहां का नैनी हो जाएंगे जो पुराने वाले नोट है तो पता चला गुजरात वाले बोलें कि अच्छा भी तो आठ बजने में हमारे यहां तो आधा गंटे के देरी है तो चलो तब तक तो वैलिड है ना तो इसी वाज़ए से एक कॉमन टाइम है पूरे इंडिया में भले अगर ट्यूटनल एक्सेंट बहुत ज्यादा है वहां पर कई सारे मल्टिपल टाइम जोन से हैं ठीक है अगला कुश्चन देखें अगला कुश्चन हमारा फोथ नंबर अंडमान ग्रूप ऑफ आइलेंड और निकोबार ग्रूप ऑफ आइलेंड सेप्रेटेट वाई विज वन आफ दी फॉलविंग लाटिट्यूट्स यानि कि नेम लिखित में से कौन सा अच्छांस अंडमान दूप समों और निकोबार दूप समों को अलग नि प्रिथक करता है एट डिग्री नौथ 12 डिग्री नौथ 13 डिग्री नौर्थ तो एक चीज़ यहां पर मैं और एड करन भी दोनों ही सेम है ठीक है अरूंड सेम है यह मैं आपको इस व्यसक्र और यहां पर जाके 37 डिगरी के और यहां पर 30 डिगरी को कौन से लाटीटूट करता है जिसको और भी चैनल के नाम से भी जानते हैं ठीक है बाकी और भी चैनल आप पड़ोगे जैसे 8 degree channel 9 degree channel ठीक है तो यह चलो यह भी देख लेते हैं तो जो आपका 8 degree channel है वो लक्षदीप group of island को इससे separate करता है माल दीव से यह भी एक group of islands यह आर्की पर लगो होई है ठीक है और अगर आप 9 degree channel की बात करें तो यह जो मिनी को है मिनी को है जो कि लक्षदीप का ही एक southernmost island है उसको पूरे लक्षदीप से separate करता है ठीक है इसको आपको याद कर लेना है अगला question देखते हैं 5th number which of the following statements is not true about horse latitude अब यहां पर हम पढ़ेंगे horse latitude के बारे में पहले इस question को ध्यान से देखे निम लिकित में से कौन सा कथन अश्व अच्छांस के बारे में सत्य नहीं है horse latitude के बार दिया था का ITCZ zone और यह वो रीजन है जहां पर हमारी जो trade winds होती है अभी हम आगे पढ़ेंगे अपने लेक्चर में विंड्स कई तरह की होती है पर्मनेंट विंड लोकल विंड्स तो जो पर्मनेंट विंड्स होती है वो उनमें से आती है ट्रेड विंड्स जहां पर ट्र Converge कर रहे हैं अब क्यों विंड्स के Convergence से ऐसा एफेक्ट आ रहा है वह हम विंड्स वाले चाप्टर में देखेंगे यह तो होता है आईटी सीजन में जिसको हम डोल्ड्रम भी बोलते हैं डोल्ड्रम और हिंदी में इसको बोलते हैं अंतह उस्ट कटिबंधी अभी सरन छ अधियर लाटीटूड तो ऐसे लाटीटूड में जो वेंजलती है यह भी बड़ा इंटर्स इंट्रेस्टिंग यहां पे हवाय वगरे सब बहुत कम चलती है यह कभी कभी तो तो चलती नहीं अब जब त्रेड होता था ancient times में जब ancient times में ट्रेड होता था तो horses का भी ट्रेड होता था घोले भी इदर से उधर किये जाते थे ठीक है ships के through अब होता क्या था पता चला यहाँ पे आये अब हवा के direction के थ्रू हवा के थ्रू भी ये लोग ट्रेड करते थे मला अपने शिप को नाविगेट करते थे ठीक है तब हवा चलने यहीं पर खड़े हैं बहुत दिन से कुछ खाना पानी कुछ मिली नहीं रहा है ठीक है अब उपर से घोड़े भी लदे हुए हैं जाएं भी तु जाएं का तो इस वैसे घोड़े को यह फेक देते थे और फिर कोशिस करते थे यहां से निकलने की क्योंकि वजन को कम करने के लिए तो तब ही से नाम पड़ गया इसका हॉर्स लाटिट्यूट अब यहां पर इस कुष्चन का आंसर दो तो तो इसका सही आंसर होगा तो इसका पहले दिखान से देख लेना यह नॉट लगा है कौन सा सत्य नहीं है यह पूछ रहा है ऑप्शन नमबर डी सत्य नहीं है यह जूट है बहुत बड़ा जूट है यह इसको सेफ मान सकते हैं अभी अभी वहने बताया कि आप एकदम विंड्स चलती नहीं है तो इसको क्या हम सेफ म लेकर 35 लिए नौर्थ और साउथ में हैं बिल्कुल सही बात है यह तीस दिगरी और 35 बीच में और बारिश को और नहीं होते हैं ध्यान रखना इस कॉंसेट को एकदम आइटी सीजरत यह ट्रॉपिकल जोन में तो जहाँ विंश कॉन वेर्ज करती है और और होर्स लाटी औ जो है यहां पर high pressure और winds जो है diverge करती है ठीक अगला सवाल one degree of latitude is equal to एक डिगरी अच्छांस किसके बराबर होता है 11 km 200 km 111 km या फिर 311 km तो इसका सही answer क्या होगा option number C 111 km हर latitude के बीच में हर latitude के बीच में distance same होती है difference same होता है यह चीज आपको रट लेना एकदम लेकिन हर longitude के बीच में distance जो है same नहीं होती है यह भी रट लेना है आपको ठीक है क्योंकि equator distance maximum होती longitude के बीच में drawing बहुत बेकार हूं इस वजह से कोई भी गाली अलोज नहीं करेगा comment में ठीक है यहां पर equator में सबसे ज्यादा distance होती है longitude के बीच में और distance कितनी होती है वो इतनी होती है around roughly इतनी होती 111 km और हर latitude के बीच होती है यह आपको याद रखना है क्योंकि statement बना क्योंब पक्का देदेगा आप से कि the distance between longitudes from moving from equator to poles is same तो same नहीं रहेगी वो decrease होती रहे तीकल मैंने आपको बताया था अगला है equator does not pass through घुम अद्रेका डैश से नहीं गुजरती है North America से नहीं गुजरती South America से अफ्रिका से फिर किसी भी continent से नहीं गुजरती है तो equator हमारी North America से नहीं गुजरती है इसी वजह से यह पर उन्हें picture भी लगा रखी है अगर आप देखो जो हमारी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है जिसका latitude नंबर है 23 and a half degree North वो अभी यहां से पास होई North America कांट्री मेक्सिको फिर इंडिया को एकदम दो भागों में equally divide करके एश्या को भी कट किया तो यह North America को कट करती है अफ्रिका को भी कट करती है और हमारे एश्या को कट किया Tropic of Capricorn के नहीं मकर रेखा की बात करें तो इसने South America को कट किया फिर Africa को कट किया और फिर Australia को कट किया ठीक है तो कहीं नगे अगर हम आगर मैं आपसे यह वुचलों कि उस लाइन का नाम बताओ या फिर उस लाइन का नाम बताओ उस continent का नाम बताओ तुम उस महाद्वीब का नाम बताओ जहां से तीनों लाइन पास होती है ट्रोपिक हाफ कैंसर भी होती हैक तो किसी बितरह से question आपसे पूछा जा सकता है तो इसका सही answer होगा option number B8 राज्यों से होकर गुजरती है वो कौन-कौन से 8 state है सबसे पहले तो गुजराज से पास होती है फिर राजस्थान को जरा सकट करती है फिर मद्य प्रदेश के एक दम बीचोबीच से जाती है जारखंट, वेस्ट पेंगोज और तिरपुरा और मिजुराम अब इसको याद कैसे करें उसकी कई सारी आपको ट्रिक मिल जाएंगे चलो मैं भी आपको एक ट्रिक बता देता हूँ इसका ट्रिक नोट कर लो गुजराती राजा मेड गुजराती राजा मेड चीफ जस्टिस विन इन दा मीटिंग इन को छोड़ दो विन दा मीटिंग बस कर लो ठीक है क्योंकि इन से कुछ नहीं है ठीक है तो गुजराती से गुजरात हो गया राजा से राजस्थान हो गया M से जहांपे मेड है M से हो गया मद्य प्रदेश, Chief Justice और C से हो गया आपका 36 गड़, J से हो गया जारखंड, W से हो गया West Bengal, T से हो गया त्रिपुरा और M से हो गया मिजोरं, तो ऐसे आप इन 8 राज्यों को याद कर सकते हो, ठीक है, अगला question देखते हैं, question number 9, consider the following statements regarding longitudes and latitudes, longitudes are angular distance of a place from the equator, latitudes are angular distance of a place from the prime meridian, अच्छांच वो देशांतर के संबंद में आप देखिए statement, देशांतर भूमाद रेखा कि किसी स्थान की कोड़ी दूरी है, अच्छांच प्रधान या म्योत्तर से किसी स्थान की कोड़ी दूरी है, इसमें से कौन सा आप से पूछ रहा है, which of the following is incorrect, यह धान से और करेक्टर और करेक्टर में फर्स जाएंगे, क्योंकि इसका जो सही आंसर होगा, वो option number C होगा, और अगर आप यह करेक्टर नहीं देखोगे, तो डी मार दोगे, इनकरेक्टर नहीं दो क्यों, क्योंकि longitude जो होते है, angular distance होते है, वह प्लेस फ्रॉम एक्वेटर नहीं, प्राइम मेरीडियन, ठीक है, और latitudes are angular distance of a place from प्राइम मेरीडियन नहीं, इक्वेटर तो इसने क्या किया, पलेट दिया है, और यह पलेटने वाला खेल भी जो यो पीस सी बहुत करता है, कि जो है इधर उधर इंटर्चेंज कर देगा, ठीक है, यह मैं आपको कल पूरा is seen in the length of day, night, time from season to season, what among the below statements is the most appropriate reason for this variation, जो मौसन में जो seasons effect होते हैं, जो seasons होते हैं, season का जो change होता है, वो किस वज़े से होता है, यह आप से पूछ रहा है, rotation की वज़े से, on its axis, revolution around the sun in elliptical orbit, बोथ हैं भी यह फिर revolution of earth on tilted axis, इसका जो सही answer होगा, वो option number D होगा, actually कहीं न कहीं elliptical orbit में घुमता है, यह भी सही हो सकता है, अगर यहां पर होता, बोथ B and D, एक ऐसा option होता है, इसकी जगे सी की जगे, तो वो ज़्यादा सही होता, ठीक है, क्योंकि अब यहां को चलो पूरा, इसका seasons का आपको मैं पहले concept समझाता हो, ठीक है, rotation, तो पहले हमने यह कल सिखा था, और जो Earth tilted होती है, कल मैंने आपको यह चीज़ सिखाई थी न, एक सेकंड, तो कल मैंने आपको यह चीज़ सिखाई थी, कि जो हमारी Earth है, वो कहीं न कहीं tilted है, थोड़ी सी, कितनी tilted है, 23 and a half degree, जो है tilted है, तो जो Earth का tilt है, और rotation है, अर्थ का tilt प्लस rotation, यानि यह day और night को effect करता ह है, और जो Earth का tilt है, और revolution, यानि कि अपरी क्रमन, वो हमारा seasons को effect करता है, कई बार UPS exam में इस पर question आ चुका है, क्यूंकि हमारी Earth tilted है, ठीक है, अर्थ tilted है, तो अभी 21 जून वाली condition में इसका जो northern hemisphere है, वो sun की तरफ phase कर रहा होगा, ठीक है, और इसके जो sun की rays हैं, वो directly Tropic of Cancer प बीच में ही move करता है, ठीक है, और वो नहीं move करता है, मारी Earth actually move करती है, तो जो orientation बनता है, वो इस हिसाब से बनता है, कि Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn के बीच में ही, direct sun की जो rays है, वो पढ़ती है, उसके beyond जो है, Tropic of Cancer के उपर, Tropic of Capricorn के नीचे direct rays नहीं पढ़ती है, फिर slanting rays पढ़ती है, और यह जिस दिन Tropic of Cancer पे एक दम direct rays पढ़ती है, वो दिन होता है, 21 जून, उसको बोलते है, summer solistice, क्योंकि उस दिन northern hemisphere में सबसे बड़ा दिन होता है, longest day होता है, ठीक है, और इसका उल्टा इसी दिन यहाँ पे होता है, इस दिन southern hemisphere में, यहाँ से मेरा मतलब है, सदन हमें से यहाँ पे 21 जून को shortest day होता है, और 21 जून को हम क्या मनाते है, योगा day मनाते है, ठीक, अब इस वाले इसमें angle में आ जाओ, ठीक है, अब यहाँ से, इस orientation में जाने में, यह दो orientation बीच में आएंगे, जब ऐसे, इस orientation से, इस orientation पर जाएगा, तो यह वाला आएगा, जब इस orientation स सामने आपको दो cases दिख रहे हैं, यह वो आले cases है, जहाँ पर day और night equal होते हैं, ठीक है, पूरे earth में, इस 21 जून को northern hemisphere में सबसे बड़ा दिन होता है, और यहाँ पर छोटा दिन होता है, और 21 या फिर 22 दिसमबर को southern hemisphere में सबसे बड़ा दिन होता है, और हमारे यहाँ सबसे northern hemisphere क्योंकि हमारा इंडिया वो northern hemisphere में ही है, सबसे छोटा दिन होता है, यह आद रखना 21 जून को हम summer solistice बोलते हैं, ठीक, और यहाँ पर जो दो conditions जहाँ पर day और night equal होते हैं, उनको हम equinoxes बोलते हैं, क्या बोलते हैं, equinox, क्योंकि इस दिन दिन और रात equal होते हैं, और यह त इसको autumn को बोलते हैं, वसंत रितू और spring को बोलते हैं, शरद रितू, यह तारीक है 21 March की, उमीद करते हूँ, आप समझ गया होगे, कि जो season का effect क्या चीज़ कर रहा है, अर्थ का revolution around its orbit कर रहा है, प्लस वो जो tilted है अपनी axis पे, वो चीज़ जो है effect कर रहा है seasons को, ठीक है, तो अंसर, उमीद करते हूँ, आप समझ गया होगे, अगला question देखते हैं, कुछ भी किसी को problem होता है, आप comment में, लिख देना मैं, पूरा doubt अगले वीडियो में clear कर दूँँग, ठीक है, consider the following statement regarding equator, equator की regarding, भूम अदर रेखा के regarding आपे statement देखो, पहला statement, equator is the largest latitude of earth, dividing earth into two equal half, equator जो है, प्रत्वी का सबसे बड़ा latitude है, जो कि दो बराबर भागों में earth को काटता है, बिल्कुल सही है, सबसे अगर, सबसे बड़ा latitude को मैंने समझाया था न, सबसे बड़ा अगर धागा बांदो किसी ball पे, तो आपको एकदम center पे बांदना पड़ेगा, ठीक है, और equator हमारा एकद सबसे बात है, ठीक है, तो यह सेकंड भी सही हुए, sites near the equator are good location for space ports as they have faster revolution speed than other latitude, तो यह जो अपका statement है, बिल्कुल गलत है, हो सकता है, कुछ लोगों के सही लग रहा हो, बिल्कुल गलत है, कुछ स्टुडेंट सोच रहा है, सर आप ही नहीं तो बताया था कल, equator पे बहुत ज्य से देखिए, यह जो earth है, rotate कर रही है, around its axis, revolution कर रही, around its orbit, ठीक है, मैं rotation की बात कर रहा है, कि rotate करती है, सबसे highest rotation speed equator के around होती है, और यह कहना क्या चाहरा है, अगर पता, यहां पे rotational speed लिखा हो, तब इल्कुल सही होता, लेकिन यह कहना क्या चाहरा है, कुछ लोगों को समझ नह होगे, तो उसकी, जो earth की जो speed है, वो कहीं नहीं इसको और सायता देदेगी, कम इंधन की जरूरत नहीं पड़ेगी, कम फ्यूल की जरूरत पड़ेगी, क्यों पढ़ेगी, क्यों पढ़ेगी, क्यों पढ़ेगी, पहले से added velocity यहां पे, और तुम पता चला, पोल से rocket को launch कर यहां से बहुत मुश्किल होगा, यही कारण है कि जो काफी सारी ब्रिटेन और ऐसी कंट्रीज है, यहां प्यारती हैं, जैसे कुछ सैटेलाइट से अपनी इंडिया से launch कर वाली, कुछ फ्रांस में एक जगा है, ठीक है, गुवाना पोर्ट, फ्रांस सॉरी बोल रहा हूं, यह विनेजुला के पास में, फ्रांस नहीं, विनेजुला के पास में है, तो वहां से यह लोग लाँच कर वाते हैं, क्योंकि वो एक्क्वेटर के एकदम पास में, तो क्योंकि अपने थोड़ा एड़ेट वेलोसिटी, वही है कि अगर मान लोग कि तुम तुम दॉलर है, और पीछे सब ने धक्का दे दिया, तो क्या है तुम जो है, थोड़ा आराम कर सकते हैं, वही ने तुमारे फ्यूल कम लगेगा, तुमारी एनरजी कम लगेगी, तो इसका आंसर होगा, उप्शन नमबर C1 and 2, अगला है, consider the following statement, a person traveling from India to USA across international date line will gain a day, a person traveling from Mexico to New Zealand will lose a day, on a 12 hour clock the time is 5.30 in Delhi, the time in London on a 24 hour clock will be 00, बताये, इसका सही आंसर क्या होगा, इसमें पूछा incorrect कौन सा है, गलत कौन सा है, यह हमसे पूछ रहा है, तो इसका सही आंसर होगा, option number A, all statements are correct, सभी सही है, क्यों सही है, क्यों सही है, क्योंकि अभी इंडिया से यह से जाएंगे, तो हमें एक दिन ब और इधर जाएंगे, इधर पर, तो हमें अपनी प्राइम मिरेडियन मिलेगी, ठीक है, तो प्राइम, अब यह कौन सी लाइन है, यह लाइन है, जिग-जाग लाइन है, इसका माइडिया इंटरनाशल डेट लाइन बोलता है, 180 डिगरी, चाहिए इस्ट बोलो, यह वेस्ट बाइन है, अब जीरो डिगरी से, और 180 डिगरी तक अगर हम डिफरेंस कालकुलेट करें, तो कितना 100 सी डिगरी का डिफरेंस है, और एगर हम टाइम की बात करें, तो 12 घंटे का डिफरेंस निकल के आ जागा, गशन के इथर हम आएंगे, तो प्लस 12 हॉर्स हमें करना पड़ ठीक है अब यह तो हमने कर लिया इसके इस्टर्ण साइड में चलो चलते हैं जब इधर जाएंगे तो घर्टी तो गोल है तो उधर से अगर हम जाएंगे तो यहां पर जाएंगे और जब यहां से हम काल्कुलेट करें उधर जाके तो यहां में 12 गंटे माइनस करना तो अगर यहां पर प्राइम मेरीडियन पर एक जनवरी रात के बारा बज़ रहे होंगे तो यहां पर अगर हम यहां से चलते हैं तो कितना बज़ रहा होगा यह बज़ रहा होगा यहां पर देखें इस साइड में तो कितना बज़ रहा होगा यहां पर बज़ रहा होगा और कितना कितना difference है पूरा का पूरा एक दिन का difference है यानि कि यहां से यहां जाओगे तो आपका एक दिन बढ़ के मिलेगा आपको एक्स्टा मिलेगा यूविल गेन डे ठीक इसका उल्टा लूज अड़े क्यों गेन अड़े सीधे देखो ना यहां पर एक जन्वरी तुम रह चुके हो ठीक है एक जन्वरी सब कुछ रहे के अब यहां तुम इस लाइन को उधर चले गया फिर तुम्हें एक जन्वरी फिर से मिलेगी तुम्हें फिर से न्यूर सलिब मेक्सिको टो न्यूजी लैंड अगर आ रहा है तो ही विल लूज अडे उल्टा हो जाएगा तो यह बिल्कुल सही है और हमने कल देखा था कि इंडिया और जो प्राइम इरिडियन उसके बीच में साड़े पांच घंटे का अंतर है और साड़े पांच घंटे हम लोग आग का डिफरेंस निकाले 68 डिगरी और 97 डिगरी उसब तो टोटल दो घंटे का टाइम लाग निकलके सामने आता है लेकिन हमारा जो आईस्ट एंडियन स्टांडर टाइम वो 82.5 डिगरी इस्ट में है इन विच अमंग दा फॉल्विंग स्टेट ड़ ट्रॉपिक ऑफ कैंसर ए अब धान से देखो यहां देखो मैं कितना ब्यूटिफुल से इंडेक मैं बना रहा हूं यहां पर आपके कहीं आईस्टी है ठीक इंडेस्ट टाइम और यहां से आपका कुछ पास होता है जो आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है और यह मिलते हैं 36 गड़ का कोरिया डिस्टिक अगला कुष्टिन है अगला कुष्टिन है अमारा दो कुष्टिन है जो कि हमारे प्रीवियस यह इस बार के सीडियस एक्जाम है पूछे गयते हैं अब जरा इनको अटेम्ट कर लो और फिर टोटल आप 1614 देख लिए और दो यह फिर 16 में अपना स्कूर बताना विच वन फॉल्विंग वाटर बॉड़ी सेपरेट दी अंडमान और निकोबार आइलेंस गल्फ ऑफ मनना टेन डिग्री चैनल एलेवन डिग्री चैनल फिर पाक स्टेट बताइए इसका सही अंसर क्या होगा ऑप्शन नमबर बी टेन डिग्री चैनल अभी हमने देखा और पाक होगा तो आपका स्कोर कितना आया वह आप कमेंट में बताएए आसानी से स्ल्फ कर सकते हो तो इह कल हम लोग देखने वाले हैं अर्थक्वेक और आपका स्कोर कितना आया वह आप कमेंट मताइए वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्स्राइब करके नोटिफिकेशन में जरूर प्रेस कर लिजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहा टेली ग्राम चैनल का लिंग में डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा तो उसको जॉइन कर लेना वहाँ पे आपको सारे पीडियेफ जो हैं वहाँ पे आपको मिल जाएंगे धन्यवा